आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस्लामिक स्टेट और AL QAEDA ने ऑनलाइन propaganda बढ़ा दिया है। एफएटीएफ ने, आपको पता ही है कि साल में तीन बार एफएटीएफ मिलती है। पाकिस्तान और टर्की को, पाकिस्तान तो ग्रे लिस्ट से बाहर आए नहीं, दो इसकी लिस्ट है, ग्रे लिस्ट और ब्लैक लिस्ट। ग्रे लिस्ट एक वार्निंग की तरह है। पाकिस्तान तो अभी भी ग्रे लिस्ट में है, लेकिन बड़ी बात यह है कि टर्की को भी ग्रे लिस्ट में उठा के डाल दिया। तो भाई कुछ चीजें बताई हैं एफएटीएफ ने जो बड़ी परेशान करने वाली हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें और टेलीग्राम पे आपको हमारी pdf मिल जाएंगी। एक चीज और बता देता हूं दोस्तों, हमारा शानदार वीडियो ऑन डिमांड, ये बैंकिंग का कोर्स है, आप इस नंबर और व्हाट्सएप पे इंक्वायर कर सकते हैं। तो ये बहुत ही शानदार कोर्स है, साढ़े चार सौ घंटे प्लस का कंटेंट है, तो आप इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हो। तो ऐसा है, एफएटीएफ ने बोला है कि इस्लामिक स्टेट और AL QAEDA ने ऑनलाइन propaganda बढ़ा दिया है। यहां पे अनएफिलिएटेड इंडिविजुअल्स, वो लोग जो AL QAEDA और इस्लामिक स्टेट से उनका कोई लेना देना नहीं है, propaganda के तहत बताया गया है कि तुम लड़ाई करो, तुम अटैक करो, तुम हमले करो। मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि जब से तालिबान अफगानिस्तान में आया है 15 अगस्त के बाद से कितने हमले बढ़ गए हैं। जब इनकी सरकार बन गई अभी सितंबर में, और हमले बढ़ गए। मस्जिदों में शिया को स्पेशली टारगेट किया जा रहा है। Islamic State, AL QAEDA Sunni organisation है, तो शियाओं को स्पेशली टारगेट किया जा रहा है। हजारा कम्युनिटी के कभी 50 मर रहे हैं, कभी 100 मर रहे हैं, अब अभी और भी होंगे। तो एफएटीएफ ने आपको पता ही है कि अभी पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रख दिया। ग्रे लिस्ट में तो ऑलरेडी है, पाकिस्तान की तो वैसे भी खस्ता हालत हो गई है, आर्थिक संकट, और टर्की को भी रख दिया। अब एफएटीएफ ने यह भी बोल दिया है कि ये इनका पूरा ऑनलाइन propaganda चलता है कि अटैक लॉन्च करो, हमले करो और पैसे लेके आओ। जितने नए हैं, जो युवा हैं, उनको रेडिकलाइज करने की पूरी इनकी प्लानिंग है। तो इस पे काफी ज्यादा टेंशन हैं, टेंशन की बात है। अफगानिस्तान, इराक और बाकी रीजन्स में जो सीरीज ऑफ अटैक्स हुए हैं ना, including Africa, South Africa, it's a matter of grave concern. ये एफएटीएफ ने अपने स्टेटमेंट में बोला है। 205 मेंबर्स मिले यहाँ पे, उनतालीस मेंबर की ऑर्गेनाइजेशन एफएटीएफ और इस इंडिया भी इसमें मेंबर है। तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और यूएन ने भी पार्टिसिपेट किया, ये जो हाइब्रिड मीटिंग थी, और इसमें बेसिकली टेररिज्म पे ही बात होती है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का मतलब यही है कि ये लोग टारगेट करते हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग एक्टिविटी या कोई भी ऐसी एक्टिविटी जो टेररिज्म को बढ़ा रही है।
तो बताया है कि जो टेररिज्म का थ्रेट है it is serious in many regions in the world और इसमें सबसे बड़ा इस्लामिक स्टेट और AL QAEDA, ये दोनों ग्रुप बहुत बड़े हैं। अकेले ही इतने सारे अटैकर्स हैं इनके पास कि क्या बताएँ। इन्होंने बहुत अटैक किए हैं, बहुत लोगों को मारा है। 2020 से फिर से, अभी तो 2016 के बाद से तो आईसिस बहुत ही, उसका प्रभुत्व काफी कम हो गया, लेकिन 2020 में जैसे ही अमेरिका और तालिबान कुर्सी पे बैठे, बढ़िया एग्रीमेंट उन्होंने साइन किया वड़ा पाव चाय खाते हुए, तब से आईसिल और AL QAEDA दोनों ने ही ऑनलाइन propaganda चलाना शुरू कर दिया। और इसमें सबको बोला है कि भाई पैसे लाओ, अटैक्स करो, ये एरा तुम्हारा है, ये चीज है। नई पेमेंट टेक्नोलॉजीज यूज कर रहे हैं, वक्त के साथ साथ आतंकी भी बदल रहे हैं, पैसा कहां से लाया जाए, फंड्स कहां से लाया जाए, इसके लिए नई नई टेक्नोलॉजी जो है वो यूज की जा रही है। वर्चुअल एसेट्स जिसमें ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी भी आती है, जिसमें बिटकॉइंस भी आते हैं, उसका भी यूज बढ़ रहा है। तो एक तरीके से आईसिस और AL QAEDA एक्सपैंड कर रहे हैं और दोनों ही इस समय अफगानिस्तान में है जब से तालिबान आया है। हालांकि आईसिस खुरासन तालिबान का कट्टर दुश्मन है, कट्टर दुश्मन, फूटी आंख नहीं सुहाता। आईसिस भी, आईसिस और तालिबान की कुछ ज्यादा बनती नहीं है। आईसिस अमेरिका से नफरत करता है और तालिबान को यह आरोप लगाता है कि तुम अमेरिका से जाके मिल गए, तुमको शर्म नहीं है। तो यही चीज है। एफएटीएफ ने यह भी वार्न किया है कि अभी जो ये फाइनेंशियल रिस्क है ये बढ़ रहा है, मतलब आतंकियों को फंडिंग रुकी नहीं है, पैसे आते जा रहे हैं। टेरिटोरियल डिफीट तो इस्लामिक स्टेट का 2019 में ही हो गया, तब से आईसिस के पास ज्यादा रेवेन्यू है ही नहीं, बट स्टिल इनके पास फंड आ रहा है इलीगल सोर्सेज से। 25 से 30 मिलियन डॉलर के रिजर्व्स इनके पास अभी भी बचे हुए हैं, इसीलिए तो ये सस्टेन कर रहा है, वरना तो अब तक खत्म हो जाता, बिना पैसे के कुछ चलेगा ही नहीं। अगर देश या ऑर्गेनाइजेशंस इनको फंड करना बंद कर दे, पैसा है तभी तो ये अपना propaganda फैला रहे हैं, नहीं होता तो क्यों फैलाते। अब इसको रोकना है, यही एफएटीएफ का काम होता है। अपने रेवेन्यू को इंक्रीज करने के लिए इस्लामिक स्टेट कर क्या रहा है, लोकल सिविलियंस को लूट रहा है, बिजनेसमैन को लूट रहा है, फोन पे धमकी देता है, उड़ा देंगे तुमको अगर पैसा नहीं आया। जो लोकल सिविलियंस हैं उनसे लूट खसोट कर रहा है, किडनैप कर रहा है, एक्सटॉर्शन। ईस्टर्न सीरिया में जो ऑयल नेटवर्क्स है ना, जो बड़े बड़े इंडिविजुअल्स या बिजनेसमैन काम करते हैं, उनसे पैसे वसूल रहा है कि हमको दो वरना मारेंगे। और सबसे बड़ी बात, ह्यूमन बींग्स आर ट्रैफिक्ड।
ह्यूमंस की भी ट्रैफिकिंग हो रही है, यहां से पैसा आ रहा है। Small and medium sized businesses को धमका के। AL QAEDA क्या कर रहा है? AL QAEDA का कंसिस्टेंट स्ट्रीम है रेवेन्यू जनरेशन का। आईसिस को रेवेन्यू के लिए सब करना पड़ रहा है, टुच्ची हरकतें, लेकिन AL QAEDA जो है उसके पास पैसा आ रहा है। यहाँ पे कंट्रीब्यूशन डोनेशंस आते हैं इनके सपोर्टर्स से। उसके बाद ड्रग ट्रैफिकिंग, एक्सटॉर्शन, किडनैपिंग, इनका थोड़ा बड़े बड़े लेवल पे चलता है, तो इस पे इनका हिस्सा है, थोड़ा सा ऑर्गेनाइज्ड, इनका वेल ऑर्गेनाइज्ड है। लेकिन दोनों आतंकी हैं, इस पैसे का इस्तेमाल ये सिर्फ और सिर्फ हमले के लिए ही करते हैं। साथ ही साथ चैरिटेबल एक्टिविटीज, बहुत सारे इन्होंने ऐसे एनजीओ खोले हुए हैं इनडायरेक्टली। एनजीओ को खूब पैसा आता है और वो पैसा सीधा यहां पे डाइवर्ट होता है। तभी तो भारत में भी कितना ज्यादा रेगुलेशन है ना एनजीओ के लिए। तो टेरर फाइनेंसिंग को काउंटर करना पड़ेगा, इसीलिए पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से वो नहीं निकाल रहा है, क्योंकि मेन चेन तो यहीं से शुरू है ना कि तुम जितना ज्यादा इनको सपोर्ट करोगे, जितना ज्यादा पैसा दोगे, उतना ही दिक्कत होगी। ये चीज है। फिलहाल अभी और इंफॉर्मेशन गैदर की जा रही है कि कैसे ये दोनों और मतलब कैसे ये खतरनाक है पूरी दुनिया के लिए, और जो भी होगा हम आपको बताएंगे। This is Siddhant Agnihotri signing.